अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम आपके लिए सामाजिक विज्ञान यानी class 10th, class 10th का जो सामाजिक विज्ञान यानी कि ज्योग्राफी यानी भूगोल होता है, उसी का चैप्टर नंबर टू, उसका ही समरी यानी नोट, उसके लिए मेन मेन कुछ टॉपिक और क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से छांट कर और उसको नोट की तरह हम प्रोवाइड करा रहे हैं। और नोट के लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल में जाकर और अबाउट सेक्शन में जाकर नीचे लिंक पर आप जुड़ सकते हैं और नोट प्राप्त कर सकते हैं। और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें कि नोट प्रोवाइड किया जाता है। देखिए, तो हम चैप्टर नंबर टू यानी सामाजिक विज्ञान यानी कि भूगोल को स्टार्ट करते हैं। तो पहला चैप्टर नंबर फर्स्ट है कि वन, चैप्टर नंबर फर्स्ट हम वीडियो में दे दिए हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और चैप्टर नंबर ये सेकंड है कि वन्य एवं वन्य एवं वन्य जीव संसाधन, उसमें हम संसाधन के बारे में पढ़ाए थे और कुछ जो क्वेश्चन जो ऑब्जेक्टिव रूप सब्जेक्टिव रूप में आ सकता था उसके बारे में बताए थे। आज हम बता रहे हैं कि वन्य एवं वन्य जीव संसाधन क्या है। देखिए, भारत में भारत में वनों का वितरण बड़ा समान है। भारत में वनों का वितरण बड़ा समान है, ये तो है। और कई राज्य में इनका वितरण बड़ा घना और बड़ा विरल, यानी कि जंगल जो है, वन, वन मतलब जंगल, जंगल जो है वो बहुत बड़ा घना है किसी क्षेत्र में, किसी राज्य में, तो किसी राज्य में ना के बराबर है। तो वही है कह रहा है कि किसी राज्य में जो है इसका बड़ा घना है वितरण है, बहुत बड़ा क्षेत्र में फैला है। तो देखिए कि हरियाणा में कुल 3.8 परसेंटेज भूभाग है जहाँ पर वन है। हरियाणा में कुल का क्षेत्र कितना है? 3.8 परसेंटेज। और वहीं अंडमान निकोबार जैसे ऐसे प्रदेश हैं जहाँ पर 86.9 भूभाग है, 86.9 परसेंटेज जिस पर वन से ही ढका है। और एक अनुमान के अनुसार, यानी एक अनुमान के अनुसार कह रहा है कि अरुणाचल प्रदेश के मणिपुर, मिजोरम, मिजोरम जो है वो कराने वाला निकोबार द्वीप को, यानी कि निकोबार द्वीप को जो है उस साठ परसेंट से अधिक भूभाग वन बना है, परंतु हरियाणा, राजस्थान, पंजाब, गुजरात, जम्मू कश्मीर, दिल्ली आदि राज्य जो दस परसेंट में से भी कम है। तो देखिए, कहने का मतलब ये हुआ कि जिस क्षेत्र में उतना अगर अभी बढ़ोतरी नहीं है तो उस क्षेत्र में ये जो है वो भूभाग उतना नहीं चल रहा है, समझे। यानी कि जो क्षेत्र है कि अगर डेवलप है, वहाँ पर राज्य है, वहाँ पे बहुत से फैक्ट्रियाँ हैं, कंपनी है, तो वहाँ पे क्या है कि वन का जो है वो दस परसेंट से नीचे गिर चुका है, लेकिन अंडमान निकोबार जो है वो साठ परसेंट से भी अधिक है। और वैसे देश अधिकतर भागों में वनों के अधीन क्षेत्र कम ही है और रा, राष्ट्रीय वन नीति के अधीन थर्टी थ्री परसेंटेज जो भूभाग है वह वन होना चाहिए। यानी कि ये ज्योग्राफिकल के अनुसार कह रहा है कि उतना भूभाग होना चाहिए ताकि वो संसाधन सुरक्षित रहे। अब देखिए राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान क्या है कि राष्ट्रीय उद्यान ऐसे लक्षित क्षेत्र को कहते हैं जहाँ पर वनों, जहाँ पर बने जीव प्राणियों, प्राकृतिक वनस्पति और प्राकृतिक सुंदरता का एक सुरक्षित रख रखा जाता है उसको। मतलब देखिए राष्ट्रीय उद्यान जो है वो एक ऐसा क्षेत्र है कि जहाँ पर प्राणियों से प्रकृति यानी वन के प्राणी जो है वो प्रकृति के रूप में जो पाया जाता है, यानी प्रकृति की देन है, वो प्राकृतिक संसाधन का एक सुरक्षित स्थान होता है, यानी कि वहाँ सुरक्षित रखा जाता है सभी चीज़ को। ऐसे स्थान की सुरक्षा का प्रबंध सबसे अधिक ध्यान दिया जाता है। इनमें कम मानव का हस्तक्षेप होता है, सिवाय इसके कि अधिकारी वर्ग आ जा सकते हैं, यानी कि वो आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता है, सिर्फ अधिकारी लोग ही जा सकते हैं और अपने काम का देखभाल कर सकते हैं। सैलानियों को भी एक नियमित बोलकर नियमित संख्या में जाने दिया जाता है। जैसे कि सैलानियों यानी कि कोई भी जैसे देखने जाता है तो उनको ज़्यादा मतलब नियंत्रित संख्या में कि ज़्यादा ना, इसीलिए। और भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर, ये तो आप लोग जानते हैं, और चीता जो है वो भारत का राष्ट्रीय पशु है, यानी इसको बाघ भी बोला जाता है, ठीक है। और जैव विविधता, देखिए आपको एग्जाम में ऐसे आ सकता है कि जैव विविधता क्या है, जैव विविधता क्या है। तो देखिए कि वन और वन्य जीव और कृषि जो फसलें हैं जो इतनी विविधता पाई जाती है उसे जैव विविधता, यानी कि वन, वन्य जीव, कृषि फसल जो है वो जो इतनी विविधता पाई जाती है यानी कि वो इतनी जो फैल रही है, यानी कम हो रही है, उसी को कहते हैं जैव विविधता। और जैव विविधता जो है वो कम करने वाले कई कारक हैं, यानी कि उसको कम कैसे किया जा सकता है कि जंगली जानवरों को मारना और अखेट, यानी कि मारना जो है वो छोड़ देना चाहिए। जंगली जानवर को बहुत सारे लोग जो मार देते हैं, यानी कि उसको शिकारी कर, शिकारी अपना शिकार में ले लेते हैं, तो वो काम नहीं करना चाहिए। और वन्य जीवों का आवास विनाश, यानी वन्य जीवों जो है उसको आवास तोड़कर वो मानव अपना आवास बना लेता है और तोड़ फोड़ कर देता है जानवर को, जैसे वन की कटाई हो गया। अब तीसरा देखिए कि पर्यावरणीय प्रदूषण, पर्यावरण जो आजकल जो प्रदूषण है, कई सारे वाहन चल गए हैं और उसी के साथ साथ कई कंपनियां जो है वो प्रदूषण कर रही है, तो इसकी भी कम करनी है। विशक्तिकरण, हम लोग को जो विशक्तिकरण करनी चाहिए कि ऐसा ना हो, इसके लिए भी कदम उठाना चाहिए। और पांचवा है कि जंगलों का दावानल का प्रकोप, दावानल जो है वो उसका प्रकोप नहीं करना चाहिए कि कोई जाकर काट देता है सरकारी संपत्ति को, ऐसे वैसे वैसे नहीं करनी चाहिए। अब देखिए कह रहा है कि भारतीय जीव जंतुओं का संरक्षण कैसे, भारतीय जीव जंतुओं का, तो देखिए प्राकृतिक संपदा जो है वो हर देश को गर्व करता है, यानी कि प्राकृतिक संपदा वो हर देश भी गर्व करेगा कि भाई मेरे देश के पास ये है, ये है प्राकृतिक की देन है। बहुत जगह तो ये नहीं है कि वो खुद से डिपेंडेंट रहता है, लेकिन प्रकृति की जो संपदा होती है वो बहुत ही अजूबा होता है। और यही अवस्था भारत की भी है कि इस संपदा का संरक्षण करना बहुत बड़ा ही आवश्यक है, ज़रूरी है। तो देखिए सर्वप्रथम क्या करनी चाहिए कि हमारी प्रकृति संपदा को विशेष विशेषकर विभिन्न जो जन के प्रकृति यानी कि कम अथी के प्रकृति है उसको सौंदर्य को चार चांद लगा देने वाले जो धरती का स्वर्ग रूप दे देता है उसको बचाना चाहिए, ठीक है। और विभिन्न प्रकार के पशु पक्षियों जो मधुर वाणी निकालते हैं और बहुत से कभी-कभी चित्रकार के मुक्त रूप हो जाते हैं, यानी कि चित्रकार जो है वो उसके रूप ले लेता है कि लगता है चित्र को पड़ा है और कमाल की रचनाएं का सृजन कर डालते हैं, उसको बचा, मतलब कि इस तरह होती है हमारी प्राकृतिक जो है संपदा और प्राकृतिक जो रूप है भारत की प्राकृतिक संपदा जो है वन्य प्राणियों को देखने के लिए हर वर्ष एक दशक गण यानी लोग भारत आते हैं, यानी विदेश से। समझिए कि हमारे देश में कितनी बड़ी प्राकृतिक संपदा है जो प्रकृति के द्वारा देन है कि हर वर्ष जो एक दशक गण यानी कि एक दशक लोग भारत आते हैं। इस प्रकार न जाने कि भारत को बहुत से विदेशी मुद्रा प्राप्त हो जाते हैं। इससे क्या होता है, भारत को बहुत ही विदेशी मुद्रा प्राप्त हो जाता है। जब देखिए विभिन्न प्रकार के जीव जंतु परिस्थिति अनुकूल संतुलन को बनाए रखने में बड़े सहायक सिद्ध होता है। और यदि प्राकृतिक संपदा को विशेषकर विभिन्न जीव जंतुओं का अवहेलना कर दी गई तो हमारे आने वाले पीढ़ी जो है वो बहुत से पशु पक्षियों प्रजातियों को लुप्त हो जाएगी और वे बेचारे दर्शन के वंचित यानी दर्शन नहीं कर पाएंगे। जो हमारे पीढ़ी जो आ रही है अगर इस जीव जंतु को नहीं बचा कर रखेंगे वो देखने के लिए वो दर्शन से वंचित यानी नहीं देख पाएंगे। और यदि विभिन्न जीव जंतुओं को संरक्षण करना ध्यान रखा जाएगा तो गेंडा, बाघ, कस्तूरी, चिड़िया आदि जैसे जो जीव जंतु है उसको बंदूक के निशाना पर न लाया जाए। ठीक है, अब देखिए याद रखने बातें जो इस चैप्टर में है वो है मानव और दूसरे अधिकारी एक जटिल पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करता है या वन परिस्थिति के तंत्र का महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तंत्र तंत्रता में पारिस्थितिक तंत्र। भारत में विश्व की सारी जैव उपजाति आठ परसेंटेज यानी कि अठारह लाख पाई जाती। भारत में दस परसेंटेज जो पर वन्य वनस्पति जो है वो बीस परसेंटेज से स्तनधारी लुप्त होने का खतरा है। भारत 1951 से 1980 के बीच करीब छब्बीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र कृषि भूमि परिवर्तन किया गया और 1952 को नदी घाटी परियोजना में 5000 वर्ग किलोमीटर से अधिक वन को साफ करना पड़ा और यह प्रक्रिया अभी भी जारी है। और पश्चिमी बंगाल का बक्सा टाइगर रिजर्व डोलोमाइट खनन जो है वो गंभीर रूप से खतरे में है, यानी खतरे में आ चुका है। उसका ज़्यादा उपयोग करने से या उपयोग यानी कि उसको जितनी चाहिए उतना उससे ज़्यादा जितनी पूर्ति चाहिए उससे ज़्यादा उपयोग कर लेता है। इसी कारण है कि उसको गंभीरता हो गई है उस खनन की। और ये धरोहर है जो हमारे प्रकृति के देन. और हिमालयन यव एक प्रकार का औषधि पौधा है जो कैंसर का उपचार करता है, हिमालय यवन। ये आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों में पूछा जा सकता है। भारतीय वन्यजीव रक्षक जो है वो अधिनियम 1972 में लागू किया गया। वन्य जीवन अधिनियम जो है रक्षण अधिनियम 1972 में, और प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना जो 1973, ये दोनों भी आप क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। Thank you, जय हिंद। अगर आपका वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करिए और उन बच्चों तक पहुंचाए जो कक्षा टेंथ के बोर्ड देने वाले हैं। Thank you, जय हिंद।